लोग सबाई नहीं राज़ोसबा में भी BJP और NDA का संख्या बल कम हो गया है राज़ोसबा में बाज़िपा के चार मनों ने सदस्य शनिवार को सेवा निवृत हो गया और इसके साथ राज़ोसबा में BJP की ताकत घटकर 46 और NDA की ताकत 101 हो गई है उनने सीचे खाली होने से राज़ोसबा में सदस्यो का वर्तवान संख्या 226 है वो सवाल यह है कि क्या राज़ोसबा में BJP की मुश्किले पढ़ेंगी क्या संख्या कम होने से NDA को नुकसान होगा क्या NDA के पास महत्वपूर्ण कानून पारित करने के लिए प्रयाब संख्या है या नहीं इन सवालों का जवाब यह है कि BJP अभी भी मजबूत स्थिती में है NDA के पास अभी भी साथ गैर राज़ोने तेक नामांकित सरस्यो निर्दली और AIADMK और YSRCP रिसा योगियों के समर्थक से आगामी बदर सत्र में महत्वपूर्ण कानून पारित करने के लिए संख्या है लेकिन दूसरे और पर निर्भार कम करने के लिए नामांकित श्रेणी के तहर रिक्तियों को जल्द से जल्द भरना होगा रिपोर्ट के मुतारित राजसवा सांसल, राकेश सिन्ना, राम शकल, सोनल, मान सिंग और महेश, जेठम, लानी, मनोनित है ये सबी शनिवार को सेवा निवर्थ हो गए राजसवा के लिए नामांकित होने के बाद उन्होंने अपचारिक खुद से खुद को भाजपा के साथ जोड़ लिया नामांकित श्रेणी में एक अन्य राजसवा सरस्य गुलाम अली है जो भाजपा से है वो सितंबर दोजार अठाइस में सेवा निवर्थ होंगे राजश्वती सरकार के सिफारिश पर बारस सरस्यों को राजसवा के लिए मनोनित करते हैं वर्तमान सदन में उन में से साथ खुद को गैर राज़ुनी तिक यानि कि भाजपा का हिस्सा नहीं है रखते हैं लेकिर ऐसे सदस्य हमेशा कानूर पारिट करने में सरकार का समर्थन करते हैं राजसवार 19 सीटे खाली है पिछले महीने लोकसवा चुनाव के कारण 11 सीटों में से 10 सीटे खाली हो गई थी बार राज़्ट समीती के सरस्य के केशव राओ के स्तीफे से 1 सीट खाली हो गई थी बार में केशव राओ कॉर्णस में शामिल हो गए आने वाले महिने में इन 11 सीटों पर होने वाले चुनाओं में 8 सीटे, NDA और 3 सीटे इंडिया को मिलने की संभावना है ऐसे तमाम बड़ी ख़बरों से चुड़ने के लिए देखते रहें केलांचल टाइम्स